राधे राधे, जय श्री कृष्णा। जय हो विष्णु भगवान की जय, जय हो माता लक्ष्मी की जय। आइए अब हम समय गवाए बिना वैशाख मास के महात्म्य का छब्बीसवां अध्याय और छब्बीसवें दिन की पुण्य फल देने वाली कथा का श्रवण करते हैं। श्रुतदेव ऋषि जब व्याध को कथा सुना रहे थे तो वहीं उनके सामने पंचशाखी वृक्ष खड़ा था, जो सबके देखते देखते पृथ्वी पर गिर पड़ा और उसके कोटर में से एक बड़ा भयंकर सर्प तत्काल पाप रूपी देह को त्याग कर हाथ जोड़कर शंख मुनि के आगे हाथ जोड़कर बैठ गया। शंख मुनि और व्याध उसको इस प्रकार देखकर बड़े ही विस्मय से पूछने लगे कि तुम कौन हो और किस पाप के कारण तुम्हें सर्प की योनि प्राप्त हुई और अब किस कर्म से तुम्हारी बुद्धि शुद्ध हुई और अकस्मात ही तुम्हारी मुक्ति होने का क्या कारण है। शंख मुनि के इस प्रकार पूछने पर वह पृथ्वी पर दंडवत गिरकर शंख मुनि के आगे हाथ जोड़कर बैठ गया और बोला कि हे मुनिवर, मैं कुसिद मुनि का पुत्र रोचन नाम वाला प्रयागराज का ब्राह्मण था। आसन, शयन, निद्रा, लोकचर्य, ब्याज लेना यही मेरा कार्य था। मेरी किसी के प्रति कोई श्रद्धा नहीं थी। इसी तरह मेरा बहुत सा समय व्यतीत हो गया। एक समय भगवान के प्रिय वैशाख मास में जयंत नाम का एक ब्राह्मण वहां आया और उस क्षेत्र के रहने वाले बहुत से स्त्री पुरुषों से उसने वैशाख मास की कथा और महात्म्य को सुनाया और उसने सभी से वैशाख मास का स्नान और व्रत करवाया। सब लोग उस जयंत मुनि का कहना मानकर प्रातः काल वैशाख मास में उठकर पवित्र नदियों में स्नान करने लगे और उससे वैशाख मास का महात्म्य और कथा कहानियों को सुनने लगे। मैं केवल कौतुक देखने के लिए उस सभा में जाया करता था। मैं सिर पर पगड़ी बांधकर पान चबाता हुआ बड़े ही अभिमान से वहां जाकर उन लोगों से इधर-उधर की बातें करता और उनका मन कथा कहानियों से हटाता था। उसी पाप दोष के कारण मेरी बुद्धि भ्रष्ट हो गई, अवस्था क्षीण हो गई और मेरे सन्निपात होने से प्राण निकल गए। यमदूत मुझे पकड़कर बड़े भयंकर नरक में ले गए। मैं वहां चौदह मनवंतर तक नरक में दुखों को भोगता रहा। उसके बाद चौरासी लाख योनि भोग कर इस रूप में वृक्ष के कोटर में सर्प बनकर बैठा रहा। देवयोग से आज आपके मुख से वैशाख मास की कथा कहानियां और महात्म्य को सुनकर मेरे जीवन भर के सभी पाप नष्ट हो गए और सर्प योनि को छोड़कर दिव्य देह धारण करके आपकी शरण में आया हूँ।
आपके कारण ही मेरा उद्धार हुआ है। विष्णु भगवान ने आपको मेरे लिए ही यहाँ भेजा है। मैं नहीं जानता आप मेरे कौन से जन्म के बंधु हैं। मैंने तो कभी किसी का कोई उपकार भी नहीं किया, फिर सज्जनों का संग मुझे कैसे प्राप्त हुआ? आप मुझ पर कृपा करके बताइए। तब शंख मुनि ने बड़े प्रेम से उसको उठाया। शंख मुनि के स्पर्श मात्र से ही उसके जीवन भर के सभी पाप धुल गए। फिर उस दिव्य रूपधारी ब्राह्मण पर कृपा करके शंख मुनि सारा वृतांत कहने लगे और बोले कि हे ब्राह्मण, वैशाख मास और भगवान विष्णु के महात्म्य को सुनने से तेरे पूर्व जन्म के सभी पाप नष्ट हो गए। तू क्रम से अतिवाहिक लोकों को जाकर फिर दर्पण देश के ब्राह्मण के घर जन्म लेगा और वेद शर्मा नाम से प्रसिद्ध होकर सब विद्याओं में निपुण होगा। प्रत्येक जन्म में तुझे जाति स्मरण रहेगा। तुम संपूर्ण इच्छाओं को त्याग करके वैशाख मास में भगवान विष्णु के प्रिय वैशाख धर्म का पालन करोगे। निस्पृह गुरु भक्त और जितेंद्रिय होकर उस जन्म में सदैव भगवान की कथा कहानियों को सुनने में तत्पर रहोगे और इस प्रकार तुम सभी सिद्धियों को प्राप्त करोगे। सभी बंधनों से मुक्त होकर योगियों को भी दुर्लभ मोक्ष पद को प्राप्त होगे। हे बंधु, तुम डरो मत, मेरी कृपा से तुम्हारा कल्याण ही होगा। जो किसी प्रकार श्रद्धाहीन होकर भी भगवान विष्णु के नाम का स्मरण भी कर ले तो वह भी निर्मल होकर मुक्त हो जाता है। तो फिर तुम तो श्रद्धापूर्वक जितेंद्रिय होकर तुमने तो पूरे वैशाख मास के मेरे सुनाए हुए महात्म्य को सुना है, तो इसके पुण्य का तो कहना ही क्या। जो कोई भी भक्ति से अथवा द्वेष से भी वैशाख मास की कथा कहानियों और महात्म्य को सुन लेता है अथवा भगवान की उपासना भी कर ले तो भी वह पापों से मुक्त हो जाता है। भगवान के भिन्न यश से अंकित जो अनेक नाम हैं उन्हें साधु महात्मा सुनते, गान करते और मनन करते हैं। ऐसी भगवान की सेवा में न कष्ट उठाना पड़ता है, न ही धन खर्च करना पड़ता है। जिनके स्मरण मात्र से प्रकाश में धाम मिलता है, उस दयालु परमात्मा की शरण में हम जाते हैं। तुम भी उस नारायण की शरण में जाओ और वैशाख धर्म का पालन करो, इसी से भगवान तुम पर प्रसन्न हो जाएंगे। ऐसा कहकर मुनिवर शांत हो गए। तब व्याध को देखकर वह दिव्य पुरुष मुनि से कहने लगे कि हे मुनिवर, मैं धन्य हो गया, आज मेरा जीवन सफल हो गया। आपकी कृपा से मेरे पूर्ण भाग्य का उदय हो गया है। आपने मुझ पर बड़ी कृपा करी जिससे मेरी सर्प की दुष्ट योनि चली गई। ऐसा कहकर वह शंख मुनि की परिक्रमा कर आज्ञा ले प्रणाम करके देव विमान में बैठकर स्वर्ग को चला गया।
जब संध्या हो गई तो शंख मुनि भगवान के अनेक अवतारों और इतिहासों की कथा व्याध को सुनाने लगे। प्रातःकाल में ब्रह्ममुहूर्त में उठकर शौच आदि से निवृत्त होकर सूर्य उदय से पहले ही स्नान कर संध्या वंदन और तर्पण करके व्याध को बुलाकर उसके सिर पर प्रोक्षण कर वेद से भी अधिक शुभदायक फल देने वाला राम नाम का दो अक्षर का मंत्र जपने के लिए कहा। शंख मुनि व्याध से बोले कि हे व्याध, विष्णु का नाम अनेक पापों को दूर करने वाला है, इसलिए हे व्याध तुम निरंतर राम नाम का जाप करते रहना। राम नाम का निरंतर जाप करने और वैशाख धर्म का पालन करने से तुम्हारा जन्म वाल्मीकि ऋषि के कुल में होगा और तुम वाल्मीकि नाम से प्रसिद्ध हो जाओगे। इस प्रकार यह सब बातें व्याध को बता कर के शंख मुनि दक्षिण दिशा की ओर चले गए और व्याध कुछ दूर तक उनके पीछे जाकर हाय हाय करके उनके वियोग में रोने लगा। जब तक नेत्रों से ओझल नहीं हो गए, व्याध शंख मुनि को जाते हुए देखता रहा। फिर उठकर वन को स्वच्छ कर उस मार्ग पर उसने प्याऊ लगवाए। वे शाक्त धर्म का पालन करने लगा। वन के केत, पनस, जामुन आदि फलों को इकट्ठा करके राहगीरों और पथिकों को भोजन कराता रहा। जूते, चंदन, छतरी, पंखा पथिकों की सेवा में दान करने लगा। उसके बाद उसने बालू का बिछोना बिछाया तथा रात दिन राम नाम का जाप करने लगा। इस प्रकार जन्म बिताकर वाल्मीकि ऋषि के घर उसका जन्म हुआ। उसी सरोवर के किनारे कृणु नाम के ऋषि दुस्तर तप करते थे। उनके शरीर पर बहुत दिन तक समाधि लगाने से दीमक की बामी बन गई थी। इसी कारण उनको वाल्मीकि ऋषि कहने लगे। तप के अंत में स्त्रियों के गाने के शब्द सुनकर उनका मन चलायमान हो गया और एक भील जाति की स्त्री से उनके वाल्मीकि नाम का पुत्र पैदा हुआ। यह वाल्मीकि बड़े ही तपस्वी यशस्वी हुए, जिन्होंने मनोहर छंदों में संसार के सब बंधनों को काटने वाली राम कथा सुनाई। श्रुतदेव ऋषि बोले कि वैशाख थोड़े से भी धर्म अर्थात जूते दान करने से ही व्याध को कितना दुर्लभ ऋषित्व पद प्राप्त हुआ। जो कोई भी इस पाप नाशक कथा को सुनेगा वह फिर इस संसार में जन्म नहीं लेता, वह आवागमन के चक्र से छूट जाता है।
आज मैं आपको एक प्राचीन कहानी सुनाने जा रही हूँ। कहानी का विषय है राम नाम का मोल। बहुत पुरानी बात है। एक गांव में एक काशी के संत आए। वे संत महात्मा सब जगह मंदिरों के दर्शन करने के लिए जाते थे। वे एक पद यात्री थे।
जब वे एक गांव में पहुंचे तो विष्णु भगवान के मंदिर में दर्शन करने के लिए गए तो उस मंदिर की सीढ़ी पर एक व्यक्ति बैठा था। जब संत महात्मा मंदिर की सीढ़ियों पर चढ़ रहे थे तो उस व्यक्ति को देखकर संत महात्मा ने कहा, राम राम भाई। तो वह व्यक्ति बोला, हाँ। जब संत महात्मा विष्णु भगवान के मंदिर में दर्शन करके वापस लौटे तो वह व्यक्ति वापस वहीं बैठा था। संत महात्मा ने सीढ़ियां उतरते समय उससे फिर कहा, भाई राम राम। तो वह व्यक्ति बोला, हाँ। जब दो तीन बार राम राम बोलने पर भी वह व्यक्ति हाँ बोलता रहा, तब संत महात्मा को उस व्यक्ति के ऊपर बहुत गुस्सा आया और संत महात्मा ने अपनी छड़ी से उसके खींच के मारा। तब वह व्यक्ति बोला, हे राम। संत महात्मा ने उसे तीन बार छड़ी मारा और तीनों बार ही वह व्यक्ति बोला, हे राम। तब संत महात्मा ने कहा, अरे भाई, राम राम का जवाब राम राम से देते हैं, छड़ी खाने के बाद राम राम बोला तो सही तू। ऐसा कहकर संत महात्मा चले गए। कुछ समय पश्चात उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई। यम के दूत जब उसे ले जाने लगे तो उन्हें बहुत मुश्किल हुई, क्योंकि उसमें इतना पाप भर गया था, उस पाप की वजह से वह बहुत भारी हो गया। बड़ी मुश्किल से यमदूत उसे यमलोक में ले जा पाए। यमलोक में पहुंचने पर यमदूतों ने यमराज से कहा कि हे देव, इसे देखकर आज्ञा दीजिए, इस पापी को कहाँ डालना है, स्वर्ग में या नरक में? तब यमराज ने उस व्यक्ति से पूछा कि बता, तूने पृथ्वी पर क्या धर्म कर्म किए? तब वह व्यक्ति बोला कि मैंने तीन बार राम का नाम बोला है। तब यमदूत बोले कि नहीं हुजूर, इस व्यक्ति ने पूरी उम्र कोई दान पुण्य नहीं किया, कोई व्रत उपवास नहीं किया। इसने राम का नाम भी तब बोला जब एक संत ने इसे तीन बार छड़ी की मारी, तब इसने तीन बार राम बोला था।
तब वह व्यक्ति यमराज से बोला कि मुझे कुछ नहीं मालूम, मुझे तो राम नाम का मोल दे दीजिए और मैं आपसे कुछ नहीं मांगना चाहता। तब यमराज ने कहा, अरे भाई, आज तक मेरी अदालत में तेरे जैसा कोई केस नहीं आया, किसी ने भी मुझसे राम का नाम का मोल नहीं मांगा, इसलिए मुझे ही नहीं पता कि राम नाम का क्या मोल है। इसके लिए मुझे ब्रह्मा विष्णु महेश जी से सलाह मशवरा करना पड़ेगा। तब यमराज उस व्यक्ति को लेकर ब्रह्मलोक में पहुंचे और ब्रह्मा जी को प्रणाम करके यमराज बोले कि हे ब्रह्मा जी, मृत्यु लोक से यह व्यक्ति मेरे अदालत में आया है और यह मुझसे राम नाम का मोल मांग रहा है। अब आप ही बताइए कि मैं इसे राम नाम का क्या मोल दूं। तब ब्रह्मा जी ने कहा, यमराज जी, यह केस तो मेरे लिए भी नया है, मुझे भी नहीं मालूम कि राम नाम का इसे क्या मोल दें। चलिए हम विष्णु धाम चलते हैं। तब यमराज जी ब्रह्मा जी उस व्यक्ति को लेकर बैकुंठ धाम में पहुंच गए। बैकुंठ धाम में पहुंचने के बाद विष्णु जी ने ब्रह्मा जी को नमस्कार किया और आने का कारण पूछा। तब यमराज ने विष्णु भगवान को पूरी बात बताई कि मृत्यु लोक में से यह व्यक्ति आया है, इसने 3 बार राम का नाम बोला है और यह मेरे से राम नाम का मोल मांग रहा है। अब आप ही बताइए मैं इसे राम नाम का क्या मोल दूं। विष्णु भगवान भी मंद मंद मुस्कुराने लगे और बोले, यमराज जी, ये केस तो मेरी अदालत में भी कभी नहीं आया। मैं तो राम नाम में लीन रहता हूँ, मुझे खुद नहीं मालूम। चलो हम कैलाश पर्वत पर शंकर भगवान जी से पूछते हैं। तब ब्रह्मा जी, विष्णु जी और यमराज उस व्यक्ति को लेकर कैलाश पर जाने लगे। तब वह व्यक्ति हठ पकड़ लेता है कि मुझे कहीं नहीं जाना।
मैं तो इधर उधर चल चल के थक गया हूँ, मुझे तो राम नाम का मोल यहीं दे दीजिए। तब ब्रह्मा, विष्णु और यमराज जी आपस में बोलने लगे कि इस मूर्ख व्यक्ति को तो कैलाश पर्वत पर साथ लेकर चलना ही पड़ेगा, नहीं तो हो सकता है कि यह मुकर जाए। तब एक हल निकाला गया। यमराज जी के भैंसे के ऊपर उस व्यक्ति को बिठाया गया और फिर कैलाश पर्वत की ओर वे सब चल पड़े। उस समय शंकर भगवान समाधि में बैठे हुए थे। तब ब्रह्मा, विष्णु और यमराज जी ने शंकर भगवान की स्तुति करी। शंकर भगवान ने अपने तपोबल से पता लगा लिया कि ब्रह्मा, विष्णु और यमराज जी आए हुए हैं। शंकर भगवान ने थोड़ी देर बाद एक आंख खोल कर देखा तो उन्होंने उठकर उन सबको आने का कारण पूछा। तब यमराज जी ने शंकर भगवान को पूरी बात बताई। तब शंकर भगवान मुस्कुरा कर बोले कि ये राम नाम का ही मोल है कि यह व्यक्ति यमपुरी से ब्रह्मलोक, बैकुंठ लोक और मेरे कैलाश पर्वत पर आ गया। इससे बड़ा मोल और इसको क्या मिल सकता है? इसने सारे धाम के दर्शन कर लिए, साथ ही इसने ब्रह्मा, विष्णु और महेश के भी दर्शन कर लिए। इससे बड़ा राम नाम का मोल और क्या होगा? हे यमराज जी, इसे राम नाम का मोल मिल चुका है। अब आप चाहें तो इसे नरक में भेजें या फिर स्वर्ग में डालें। सभी वहां से शंकर भगवान को प्रणाम करके अपने अपने धाम को चले गए। तो यह है राम नाम का अमूल्य मोल।
राजा मिथिलेश नारद मुनि से आगे पूछने लगे कि हे देवऋषि नारद जी, अगर कोई मित्र से छल कपट करता है या उसे धोखा देता है तो उसका क्या दोष लगता है? कृपया करके आप विस्तार से बताइए। तब नारद मुनि बोले कि हे राजन, एक बार शौनकादि अट्ठासी हजार ऋषि मुनियों ने सूत जी से यही प्रश्न किया था। तब उन्होंने एक कथा उन्हें सुनाई थी, वही कथा आज मैं तुम्हें सुनाता हूँ। शौनकादि अट्ठासी हजार ऋषि मुनियों ने सूत जी से पूछा था कि हे सूत जी, मित्र से छल कपट अगर कोई करता है तो उसे क्या पाप दोष लगता है? तब सूत जी शौनकादि अट्ठासी हजार ऋषि मुनियों से बोले कि हे ऋषि मुनियों, तुमने मनुष्य के कल्याण के लिए बहुत सुंदर प्रश्न किया है। आज मैं तुम्हें एक सत्य घटना सुनाता हूँ। एक बार मगध देश में सोमदत्त नाम का एक ब्राह्मण था। वह मद के नशे में आकर बड़ा भारी अपने आप को विद्वान समझने लगा। इसी मद के नशे में आकर उसने अपने गुरु का अनादर कर दिया। उस पाप दोष के कारण उसे अगला जन्म पिशाच की योनि में मिला। वह अगले जन्म में पिशाच बनकर भूख से दुखी होकर इधर उधर एक वन से दूसरे वन में घूमने लगा। इस तरह उसने कुछ ही समय में हजारों मनुष्यों को उसने खा डाला। वह दुखी, मानसिक दुख से पीड़ित मनुष्यों का मांस वह नित्य खाता रहा। गुरु के अपमान से उसे राक्षस की योनि मिली। तब एक बार गर्गाचार्य ऋषि आश्रम में अपने शिष्यों को गुरु की महिमा सुना रहे थे। गर्गाचार्य ऋषि अपने शिष्यों को बता रहे थे कि गुरु कौन-कौन होते हैं। तब गर्गाचार्य ऋषि अपने शिष्यों से बोले कि हे मेरे प्रिय शिष्यों, वेदों को पढ़ने और सुनने वाला, वेदों के संदेह को दूर करने वाला, भय से रक्षा कराने वाला, अन्नदाता, शिक्षा देने वाला, बुरे कामों से रोकने वाला, श्वसुर, मामा, ज्येष्ठ भाई, पिता, गर्भ मरण पर्यंत कर्म कराने वाला और राजा, ये सभी गुरु हैं। इन सब की वंदना करनी चाहिए। तब सभी शिष्य बोले कि हे गुरुवर, आपने तो बहुत से गुरु बता दिए, कृपया करके आप हमें यह बताइए कि इन सब में से सबसे बड़ा गुरु कौन है, या फिर वे सभी बराबर हैं। तब गर्गाचार्य ऋषि अपने शिष्यों से बोले, शास्त्र का सारांश तुम मुझसे सुनो। वेद तथा मंत्रों का उपदेश करता, पिता और धर्म का मार्ग बताने वाला, ये सभी विशेष गुरु हैं। इनमें भी विशेष गुरु जो देव पूजा से कर्म करावे, देव पूजा का फल बतलावे, गुप्त मंत्र का उपदेश दे, ये श्रेष्ठ गुरु होते हैं। धर्मशास्त्र तथा पुराणों के कहने वाले श्री वेद व्यास जी ने वेद और शास्त्रों के भाग करके पुराणों में सर्व धर्म शास्त्र कहे हैं। पुराणों के नित्य श्रवण से बुद्धि निर्मल हो जाती है, पाप नष्ट हो जाते हैं और शुद्ध ज्ञान प्राप्त होता है। जो मनुष्य धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष चाहता है उनको पुराण सुनना चाहिए। वैशाख मास के धर्म और महात्म्य में और वैशाख मास की कथा कहानियों को सुनना चाहिए कि तभी वहाँ वह सोमदत्त ब्राह्मण जो अगले जन्म में राक्षस की योनि को प्राप्त हुआ था वह पहुंच गया। उस समय वह भूख से व्याकुल था।
वह गर्गाचार्य और उनके शिष्यों को खाने के लिए दौड़ा, लेकिन गर्गाचार्य ऋषि के तेज के आगे वह ठहर न सका। तब वह राक्षस समझ गया कि यह ऋषि कोई साधारण नहीं, इन्हीं के हाथों मेरा उद्धार होगा। तब वह राक्षस गर्गाचार्य ऋषि के सामने हाथ जोड़कर बैठ गया और बोला कि हे ऋषिवर, मैंने कितने ही ब्राह्मण और साधु संतों को अपना भोजन बनाया, परंतु आप तो पहुंचे हुए संत महात्मा लगते हैं। हे मुनिवर, आपको मेरा प्रणाम है। कृपया करके आप अपने इस महात्म्य को सुनाइए। तब गर्गाचार्य ऋषि उस राक्षस से बोले कि हे निशाचर, आज मैं तुम्हें गंगाजल की महिमा को सुनाता हूँ। पृथ्वी के सब तीर्थ गंगाजल की एक बूंद के बराबर नहीं है। तुलसी दल युक्त सरसों के दाने मात्र भी गंगा जली 21 कुलों को पवित्र करता है। गंगा जल के अभिषेक से पापियों की रक्षा हो जाती है। इस प्रकार गर्गाचार्य ऋषि से गुरु की महिमा और गंगा जल की महिमा को सुनकर वह राक्षस विस्मय को प्राप्त हुआ। तब राजा मिथिलेश नारद मुनि से बोले कि हे देव ऋषि, लोक की माता गंगा जी में इन पिशाचों की इतनी श्रद्धा है तो ज्ञानी पुरुषों की तो कितनी होगी। तब नारद मुनि राजा से बोले कि हे राजन, उसके बाद गर्गाचार्य ऋषि ने तुलसी दल युक्त गंगाजल से उस राक्षस का अभिषेक किया। अभिषेक होते ही वह राक्षसत्व को छोड़ देवता तुल्य हो गया और वह राक्षस शंख चक्र गदा पद्म धारण करके चतुर्भुज विष्णु रूप होकर गर्गाचार्य ऋषि की स्तुति करते हुए विष्णुलोक को चला गया। नारद मुनि आगे बोले कि हे राजन, राज्य के अंत में तुमको भी विष्णुलोक की प्राप्ति होगी। अच्छे कर्मों से पाप रहित होकर विष्णु की भक्ति में तुम भी लगे रहो। दयायुक्त वेद मार्ग पर चलने और गुरु की पूजा में रत होने से और वैशाख मास के धर्मों का पालन करने से लोगों को अंत में विष्णुलोक की ही प्राप्ति होती है। आइए अब हम वैशाख मास में भगवान राम और लक्ष्मण की एक पुरानी कथा सुनते हैं। एक बार एक गांव में एक जाट जाटनी रहते थे। वे बहुत गरीब थे। जाटनी बड़ी ही समझदार थी। एक दिन जाटनी जाट से बोली कि हे स्वामी, मैं आपको चार रोटी बना कर के देती हूँ, आप नदी के किनारे जाइए, वहाँ भगवान राम और लक्ष्मण आते हैं। वहाँ जाकर कहना, राम बड़े लक्ष्मण छोटे, वो बैठे अंबे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, मट्टी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे।
तब जाट ने ऐसा ही किया। पूरे रास्ते जाट याद करता गया, लेकिन जैसे ही वह गंगा नदी के किनारे पहुंचा तो वह सब भूल गया। वह बोला, लक्ष्मण बड़े, राम छोटे, वो बैठे अंबे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, मट्टी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। उस जाट की बात सुनने के बाद भगवान राम लक्ष्मण से बोले कि भाई लक्ष्मण, इसने तुम्हें बड़ा कहा है, इसलिए तुम्हें इसे कुछ देना चाहिए। तब लक्ष्मण भगवान राम से बोले कि हे राम, इसकी तो बुद्धि मलिन हो गई है, यह मूर्ख है, कहीं राम से भी बड़ा दुनिया में कोई और है। तब राम बोले कि नहीं भाई लक्ष्मण, इसने तुम्हें बड़ा कहा है तो तुम्हें इसे कुछ देना चाहिए। तब लक्ष्मण ने सोने और अशर्फियों से भरी हुई एक थैली दी। जाट सोने और अशर्फियों से भरी हुई थैली लेकर बहुत खुश हुआ। वह पूरे रास्ते खुशी खुशी आ रहा था। जिस रास्ते से वह आ रहा था उस रास्ते में बीच में जंगल पड़ा। जंगल में चोरों ने उससे वह अशर्फियों की थैली छीन ली। जाट दुखी हुआ और घर आ गया। घर आने के बाद उसने अपनी जाटनी को पूरी बात बताई कि भगवान ने मुझे सोने की अशर्फियों की थैली दी थी, लेकिन जंगल के रास्ते में मुझे चोर मिल गए और उन्होंने मुझे लूट लिया। तब जाटनी ने कहा कि कोई बात नहीं, कल फिर मैं आपको चार रोटियां बना कर के दूंगी, आप फिर चले जाना और जैसा मैं कहूँ वही बोलना। राम बड़े लक्ष्मण छोटे, वो बैठे अम्बे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, माटी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। पूरे रास्ते जाट यह याद करता गया, लेकिन जैसे ही वह वहां पहुंचा वह भूल गया और वह बोला, लक्ष्मण बड़े राम छोटे, वो बैठे अम्बे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, मट्टी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। फिर से भगवान राम लक्ष्मण से बोले कि हे भाई लक्ष्मण, इसने आज भी तुम्हें बड़ा कहा है, इसलिए इसे तुम्हें कुछ देना चाहिए। तब लक्ष्मण भगवान राम से बोले कि हे राम, इसकी बुद्धि मलिन है, मूर्ख है, कहीं राम से भी बड़ा दुनिया में कोई हुआ है। तब भगवान राम बोले कि नहीं लक्ष्मण, तुम्हें तो इसे कुछ देना ही चाहिए। तब लक्ष्मण ने जाट को सोने की ईंट दी। सोने की ईंट पाकर जाट बहुत खुश हुआ, लेकिन रास्ते में फिर से चोरों ने उससे वह छीन ली। घर पहुंचा तो जाट ने फिर से जाटनी को पूरी बात कही कि मुझे सोने की ईंट मिली थी, हमारे सात जन्मों की गरीबी दूर हो जाती, लेकिन जंगल के रास्ते में चोरों ने मुझसे छीन लिया। जाटनी को कुछ शक हुआ। उसने कहा कि आप वहां जाकर क्या बोलते थे वह बताओ। तब जाट बोला कि मैं वहां जाकर बोलता था, लक्ष्मण बड़े राम छोटे, वो बैठे अम्बे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, माटी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे।
तो जाटनी ने सिर पकड़ लिया। वो बोली कि आप तो बड़े ही भोले हैं, भगवान राम से भी बड़ा दुनिया में कोई और हुआ है। तब उसने अपने पति को उसकी गलती बताई। जाट को भी अपनी गलती का एहसास हो गया। पूरी रात जाटनी अपने पति को राम कथा सुनाती रही। जाट भी पूरी रात राम कथा को याद करता रहा। सुबह हुई, जाटनी ने फिर से उसे चार रोटियां बनाकर के दी। उस दिन जाट जब गंगा नदी के किनारे पहुंचा तो उसने राम कथा बिल्कुल सही सुनाई। वह बोला, राम बड़े लक्ष्मण छोटे, वो बैठे अंबे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, माटी का दशरथ बनावे दे परिक्रमा घर को आवे। यह सुनकर लक्ष्मण बहुत प्रसन्न हुआ। उसने कहा कि हे राम, आज इसको अकल आ गई है, आज इसने आपको बड़ा कहा है, इसलिए अब आपको इसे कुछ देना चाहिए। भगवान राम मुस्कुराए और बोले कि लक्ष्मण ठीक है। उसके बाद भगवान राम ने जाट से कहा कि अरे भाई, मेरे पास क्या है, अगर तुम लक्ष्मण को बड़ा कहते तो वो तुम्हें जरूर सोने चांदी की चीज मिलती, मेरे पास तो यह जोहड़ की मिट्टी है, यह लो और इसे ले जाओ। भगवान राम ने वहां गंगा किनारे से दो मुट्ठी मिट्टी की भर कर उसके गमछे में डाल दी और कहा कि तुम इस मिट्टी को ले जाकर अपने घर आंगन में डाल देना। जाट मिट्टी को पाकर खुश नहीं हुआ। जाट मन ही मन बड़बड़ाने लगा। पूरे रास्ते वह अपनी पत्नी को भला बुरा कहता रहा कि मैं लक्ष्मण को बड़ा कहता तो मुझे सोने चांदी की कुछ न कुछ चीज मिल जाती, लेकिन राम को बड़ा कहा तो मुझे गंगा की मिट्टी मिली है। मिट्टी लेकर वह घर आया। बीच रास्ते में उसे चोरों ने भी नहीं लूटा। घर आकर उसने अपनी जाटनी को भला बुरा कहा कि तूने मुझे उल्टी शिक्षा दी, लक्ष्मण को बड़ा कहने देती तो आज कोई न कोई सोने चांदी की चीज मिल जाती। जाटनी बोली कि जो भी सोने चांदी की चीज आपको अब तक मिली वो हमारे घर तक नहीं आई, यह मिट्टी तो अभी हमारे घर तक तो आई। और उसने अपने पति के हाथ में से मिट्टी का गमछा लिया और उससे उसने घर आंगन को लीपा, चूल्हे को लीपा और बची हुई मिट्टी को तुलसी के क्यारे में डाल दिया और वे रात्रि में भोजन खाकर सो गए। दूसरे दिन जाटनी सुबह जल्दी उठी तो उसके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। उसके दो कमरों का टूटे फूटे मकान की जगह सुंदर मकान हो गया। पूरे घर में अन्न धन के ढेर पड़े थे और तुलसी के पौधे में सोने चांदी हीरे मोती लड़झड़ हो रहे थे। जाटनी ने जल्दी से अपने पति को जगाया। उसके पति को भी देखकर महान आश्चर्य हुआ। तब जाटनी ने जाट से कहा कि भगवान राम तो मिट्टी को भी सोना कर देते हैं, हे भगवान राम, जैसे आपने जाट जाटनी की दरिद्रता दूर करी, ऐसी सबकी करना कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की।
जय हो तुलसी मैया की। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। बन तुलसी पूरन तप कियो मैया, शालग राम महापटरानी। जाके मंज मंजरी कोमल मैया, श्रीपति चरण कमल लपटानी। धूप दीप नैवेद्य आरती मैया, पुष्पन की वर्षा बरसानी। छप्पन भोग छतीसो व्यंजन मैया, बिन तुलसी हरि एक न मानी। सामरो सखी माई तेरा यश गावे मैया, भक्तों वर दीजे महारानी। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। इस तरह आज हमने वैशाख मास के महात्म्य का छब्बीसवां अध्याय सुना। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।